हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यह जो विज्ञापन है, यह जो वैकेंसी है, electricity service commission Lucknow, Uttar Pradesh से निकला हुआ है, जिसमें कि assistant engineer trainee under E M cadre की बहाली हो रही है। और इसमें लिखा हुआ है, online applications are invited from eligible Indian nationals for direct recruitment to assistant engineer trainee under E M cadre. तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि मैं इसी तरह के जॉब नोटिफिकेशन का वीडियो लेकर आते रहता हूं। और वीडियो लाने का मेरा उत्साह बना रहे, इसीलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो डिटेल में चलते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर पोस्ट का नाम लिखा हुआ है assistant engineer ट्रेनिंग, जिसमें से कि कैटेगरी है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन और कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसमें टोटल पोस्ट आप देख सकते हैं, कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, unreserved, E W S, O B C non creamy layer, S C S T के लिए। रिजर्वेशन सिर्फ नेटिव पीपल्स को ही मिलेगा, यानी कि जो यूपी के हैं उन्हें ही मिलेगा। पे स्केल की बात करें तो सेवन सी पी सी के अनुसार लेवल टेन मिलेगा, जो कि उनसठ हज़ार पाँच सौ है। Essential qualification for assistant engineer training, तो क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो हिंदी देवनागरी लिपि में लिखना पढ़ना आना चाहिए अच्छे से। दूसरा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए a degree in electrical engineering और a mixed discipline degree combined with electrical engineering. Electronics and telecommunication engineering के लिए a degree in electronics engineering और कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और mixed discipline degree combined with either electronics engineering और कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और telecommunication engineering. Computer science engineering के लिए a degree in computer science engineering और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और a mixed discipline degree combined with either computer science engineering और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और लिखा हुआ है कि डिस्टेंस से जिन्होंने डिग्री प्राप्त किया है वह इस पद के लिए एलिजिबल नहीं है। एज जो है वो एक जनवरी 2021 को मिनिमम 21 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष होने चाहिए। एज में छूट स्टेट गवर्नमेंट के रूल के अनुसार मिलेगा, सिर्फ नेटिव पीपल को ही। यदि आप कहीं पे वर्किंग हैं तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी लाना होगा। एग्जामिनेशन सेंटर और एग्जाम प्रोसेस की बात करें तो एग्जाम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे होगा और इंटरव्यू लिया जाएगा। और जो सीबीटी होगा वो उत्तर प्रदेश के मुख्य सिटीज़ में होगा, जैसे हो गया इलाहाबाद, अलीगढ़, वाराणसी, आगरा, कानपुर, बरेली, लखनऊ, गाज़ियाबाद आदि।
एग्जामिनेशन में सेवेंटी परसेंट मार्क्स जो होगा वो बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग से होगा, दस परसेंट मार्क्स जनरल अवेयरनेस से होगा, जनरल नॉलेज से, और दस प्रतिशत मार्क्स रीजनिंग एप्टीट्यूड से होगा, पाँच प्रतिशत मार्क्स हिंदी लैंग्वेज से होगा। गलत उत्तर के लिए पच्चीस परसेंट मार्क्स की कटौती की जाएगी और ऐसे कैंडिडेट जो तीस परसेंट से कम मार्क्स लाएंगे वे आगे कोई भी इंटरव्यू प्रोसेस के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। एग्जाम के समय आपको admit card, passport size photo जो आप अप्लाई करते समय डाले थे और एक वैलिड आइडेंटिटी कार्ड लाना होगा जिसमें कि फ़ोटो लगा होना चाहिए। एग्जाम के सिलेबस की बात करें तो गेट 2021 में जो सिलेबस था वही सिलेबस होगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो S C S T candidate native peoples के लिए आठ सौ छब्बीस रुपये, जनरल कैटेगरीज के लिए नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये, फिजिकली हैंडीकेप के लिए बारह रुपये, यूपी से बाहर के कैंडिडेट्स के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये। मैरिटल स्टेटस, ऐसे पुरुष जिसकी एक से ज़्यादा जीवित पत्नियां हैं और ऐसी महिला जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया जिसके पहले से जीवित पत्नी है, वे एलिजिबल नहीं है। अप्लाई करने के लिए आपको इसके जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot U P P C L dot O R G पर जाना होगा और अप्लाई करना होगा। और इसमें लिखा हुआ है O B C non creamy layer के जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा जो कि 31 मार्च 2021 के बाद इशू होना चाहिए, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना होगा 31 मार्च 2018 के बाद का आप दे सकते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स है online submission of application form, यानी कि आप अप्लाई कर सकते हैं 12 नवंबर 2021 से लेकर और 2 दिसंबर 2021 तक चलेगा। और सीबीटी का जो टेंटेटिव डेट है, एक्सपेक्टेड डेट है, वो है 2022 का जनवरी दूसरे वीक में। तो यदि आपको ये वीडियो काम की लगे तो वीडियो को लाइक करें और जॉब अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।